नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। तो किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सोयाबीन में कीटों और इल्लियों का नियंत्रण किस प्रकार से करना चाहिए। किसान भाइयों, सोयाबीन में कीट और इल्लियाँ अगर लग जाती हैं और अगर हम उनका समय पर नियंत्रण नहीं कर पाते हैं तो वह हमारी पैदावार को 30 से 40 प्रतिशत तक कम कर देती हैं। जैसे कि किसान भाइयों, अगर फलियां बन गई हैं और उस समय पर कीटों का प्रकोप हो जाता है तो वो हमारी फलियों को काटेगी, जिससे हमारी पैदावार कम होगी। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सोयाबीन में कीट और इल्लियों का लिए हमें स्प्रे कितनी बार करना चाहिए और कौन-कौन से टाइम पर हमें स्प्रे करना चाहिए, और उसके अलावा किसान भाइयों कौन-कौन सी दवाएं इसके लिए बेस्ट होती हैं उसके बारे में भी हम वीडियो में पूरी बात करेंगे। तो आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके उसके पास जो घंटी का निशान आएगा उसे भी दबा दीजिए, ताकि आपको हमारे चैनल पर आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। और आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को अपनी तरफ से एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपका लाइक हमारे इसी प्रकार के वीडियो आगे भी बनाने के लिए प्रोत्साहित करता है। किसान भाइयों, अब बात करें स्प्रे कितनी बार करना चाहिए, तो आपको सोयाबीन में स्प्रे कम से कम तीन बार ज़रूर करना चाहिए। तीन बार कब कब करना चाहिए उसके बारे में बात करें तो आपको पहला स्प्रे जब सोयाबीन में फूल आना स्टार्ट हो जाते हैं, यानी कि लगभग एक महीने के बाद, सोयाबीन में लगभग एक महीने के बाद फूल आना शुरू हो जाते हैं। कुछ वेराइटियाँ लेट वेराइटी होती है तो उनमें लेट फूल आते हैं, तो उसके लिए आप कुछ दिन बाद स्प्रे कर सकते हैं। जब सोयाबीन तीस दिन का हो जाता है तब उसमें रस चूसक कीट, सफ़ेद मच्छर, गर्डल बीटल और उसके अलावा सेमिल ऊपर इल्ली का प्रकोप बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो इसलिए उनका नियंत्रण बहुत ज़रूरी होता है। तब आपको सोयाबीन में पहला स्प्रे करना चाहिए। पहले स्प्रे के रूप में आप ट्राइजोफास या और किसी अन्य दवा का प्रयोग कर सकते हैं। इसकी जानकारी आपको वीडियो के अंत में पूरी मिलेगी। किसान भाइयों, अब बात करते हैं दूसरे स्प्रे की। तो किसान भाइयों, दूसरा स्प्रे आपको सोयाबीन में लगभग 45 दिन के बाद करना चाहिए। किसान भाइयों, 45 दिन के बाद सोयाबीन में फूल की जो मात्रा होती है वो सभी फूल आ जाते हैं और फूलों से फलियां बनने का काम शुरू हो जाता है। तो उस समय पर भी कीटों और इल्लियों का नियंत्रण बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर उस समय पर हम उनका नियंत्रण नहीं कर पाते तो वो अपने फूलों और फलियों को काटने लगेंगे, जिससे हमारी पैदावार कम होगी। तो इसलिए दूसरा स्प्रे हमें सोयाबीन में 45 दिन के बाद करना चाहिए। और किसान भाइयों, बात करें तीसरे स्प्रे की, तो तीसरा स्प्रे हमें लगभग साठ से पैंसठ दिन के बाद करना चाहिए, क्योंकि उस टाइम पर सोयाबीन की फलियां पकने लगती हैं, तो उस समय पर भी सोयाबीन में गर्डल बीटल और सेमी लूपर का अटैक बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो उनके नियंत्रण के लिए हमें सोयाबीन में तीसरा स्प्रे भी करना चाहिए। किसान भाइयों, अब बात करते हैं कि स्प्रे के रूप में हमें कौन-कौन सी दवाओं का प्रयोग करना चाहिए। तो मार्केट में अनेक प्रकार की दवाएं आपको मिल जाएगी, जिसमें ट्राइजोफास, प्रोफेनोफास, डूपोंट की कोराजन, बायर की फेम, अलिका की अलिका, एम्प्लिगो, टाटा की टाकोमी, यह बहुत प्रकार की आपको दवाइयाँ मिल जाएगी। लेकिन आपको अच्छी दवाओं का चयन करना है और आपको एक स्प्रे में एक ही दवा का प्रयोग करना है। यानी कि अगर आपने पहली स्प्रे में जिस दवा का प्रयोग कर दिया है और अगर वो आपके दवा थोड़ी सी बच गई है तो उसी का उपयोग आपको दूसरे स्प्रे में नहीं करना है, क्योंकि अगर आप एक ही दवा का स्प्रे दो बार कर दोगे तो उससे आपके फसल में उस केमिकल का ओवरडोज हो जाएगा और वह केमिकल ठीक से काम नहीं करेगा। तो इसलिए आपको तीन स्प्रे अगर आप करोगे तो तीनों बार आपको अलग-अलग दवाएं लेना चाहिए। अगर आप पहली बार में आप अगर ट्राइजोफास और एटाब्रोन लेते हैं तो दूसरी बार में आप बायर की फेम ले सकते हैं और तीसरी बार में आप कोराजन ले सकते हैं। और अगर आप पहली बार में दूसरी लेती हैं तो मान लीजिए आप पहली बार में आप क्लोरोफास लेते हैं तो दूसरी बार में आप इमामेक्टिन बेंजोएट भी ले सकते हैं, तीसरी बार में आप सिजेंटा के अलीका भी ले सकते हैं। तो यानी कि आपको ऐसी दवाओं का प्रयोग करना है जिनका रिजल्ट भी अच्छा हो और वो किसी अंतर्राष्ट्रीय कंपनी की हो। यानी कि ये नहीं कि आप किसी लोकल कंपनी की दवाई लेकर आ जाए और उनका छिड़काव कर दे तो फिर बाद में पता चले कि उनका वो दवाई काम नहीं कर रही है। तो इसलिए आपको किसी अच्छी ब्रांड की दवा का प्रयोग करना चाहिए और तीन स्प्रे में आपको तीनों बार अलग-अलग दवाओं का प्रयोग करना चाहिए। तो किसान भाई, उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को अपनी तरफ से एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। किसान भाइयों, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।